So hello guys, welcome back to my YouTube channel Trade with Alok. Today I'll be discussing the one of the most important strategy of Bank Nifty. मैं आज बहुत ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैंने इस स्ट्रेटजी को फॉलो करके मैंने यहाँ पे वन इस टू टेन का risk to reward ratio book किया है। ये एक अमेजिंग प्रॉफिट है। मैंने सिर्फ और सिर्फ दो लॉट में सिक्स थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट बुक किया है, जो कि मैं आज बहुत ही ज्यादा खुश हूँ कि ये मैंने स्ट्रेटजी, इस स्ट्रेटजी को बनाया और स्ट्रेटजी एप्लीकेबल भी हुआ और आप भी बुक कर सकते हैं। आप ध्यान से इस स्ट्रेटजी को सुने कि इसके प्री कंडीशंस क्या क्या है, कब इसको अप्लाई करना है और कब इसको अप्लाई नहीं करना है। सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन तो ये होता है कब इसको अप्लाई नहीं कर रहा है। देखिए मैं इस कंडीशन में दो कंडीशंस बताता हूं कि पहला कंडीशन ये है कि मार्केट में एक लॉन्ग लेग्ड डोजी बनना चाहिए। मैं बताऊंगा अभी कि लॉन्ग लेग डोजी क्या होता है। दूसरा, दूसरा है कि ये लॉन्ग लेग डोजी क्या है कि एक रेजिस्टेंस लेवल के पास बनना चाहिए। अब देखो आप लाइव मार्केट में देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट में क्या हुआ, 925 में एक लॉन्ग लेग डोजी बना। अब लॉन्ग लेग डोजी क्या होता है कि ना कि अपर विक, इसका ये जो अपर विक है ना, अपर विक, अपर वाली जो ऊपर वाली जो पूंछ होती है ना इसकी, ये जो है कि बड़ा होना चाहिए as compare to the lower wick. Lower wick छोटा होना चाहिए और अपर विक बड़ा होना चाहिए, तभी इसे लॉन्ग लेग डोजी बोला जाएगा। और ये लॉन्ग लेग डोजी दूसरा कंडीशन क्या है कि एक रेजिस्टेंस लेवल पे बनना चाहिए, ना कि सपोर्ट लेवल पे बनना चाहिए। सपोर्ट लेवल पे बनेगा तो ये स्ट्रेटेजी वर्क नहीं करेगा, मिडिल ऑफ द फेज में बनेगा तो वर्क कर सकता है, बट वहां पे आपको लॉट को कम करना पड़ेगा। अगर आप पांच लॉट से ट्रेड करते हैं तो दो लॉट से करिए और एक वाला तो एक लॉट वाला तो ट्रेड ही ना करिए, ठीक है। तो ये कंडीशन, कंडीशंस को आप अपने कॉपी में नोट करते जाइए कि कब क्या करना और कब नहीं करना है। सिर्फ स्ट्रेटेजी को सुन मत लीजिए, उसको अप्लाई करने के लिए आपको कंडीशंस को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए क्या करना है कि जैसे ही मार्केट लॉन्ग लेग डोजी यानी कि लोअर विक, लोअर विक के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देगा, आपको अपना ट्रेड पुट के साइड एग्जीक्यूट कर देना है। मैंने क्या किया, एक कंफर्मेशन के लिए मैंने थोड़ा लेट ट्रेड लिया क्योंकि मुझे कंफर्मेशन चाहिए था। क्योंकि ये कि यहाँ पे क्या है कि इस कैंडल ने मुझे कंफर्मेशन दे दिया, एक बेरिश कैंडल बना, ऊपर रेजिस्टेंस था और बेरिश कैंडल बना। तो मैंने क्या किया कि इस वाले कैंडल पे यहाँ पे मैंने ट्रेड को एग्जीक्यूट किया और मैंने यहाँ पे दो लॉट में 6000 से भी ज्यादा प्रॉफिट को बुक किया। और व-, और रिस्क रिवार्ड रेशियो आप देख सकते हैं यहाँ पे सीधा वन इज टू टेन, यहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशियो मेरा कितना है वन इज टू टेन, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग रिस्क रिवार्ड रेशियो है। मैंने इसके कंडीशंस को बताया कि प्री कंडीशंस क्या क्या होंगे, कि कब आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, कब आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट नहीं करना है। लॉन्ग लेग डोजी बनना चाहिए जिसका अपर विक बड़ा हो, लोअर विक छोटा हो। ये लॉन्ग लेग डोजी कहाँ है, रेजिस्टेंस पे बनना चाहिए, सपोर्ट या मिडिल ऑफ द फेज में उतना इंपॉर्टेंस होल्ड नहीं करेगा। तो आई थिंक मैंने सारे पॉइंट्स को समझा दिए। मेक श्योर कि आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए ओके बाय।